सब्सक्राइब करें दिसक्राइब करने जा रहा है रिवर 3 मिटर दीप और 40 मिटर वाइब इस दो इस दो इस दो किलोमेटर पर आप यहां हमें 2 किलोमेटर कर आर यह रिवर के वाटर की स्पीड दी गई है लेकिन हमसे यह पूछा गया है कि एक मिनित में कितना पानी समुद्र में जाएगा तो फर्सली हम यह देखते हैं कि हम जानते हैं कोई भी लिवर जो होती है वो क्यूबडल शेप में होती है जैसे कि उसको इस तरह से हमें वो लैंट की शेप में निखाए देती है जो पानी है वो लैंट की अकोडिंग फ्लो करता है इस तरह से कि इसकी क्यूबाइल शेप होती है इसमें डैथ होती है तो इस तरह से हम अगर क्यूबाइल की शेप बना लेते हैं तो अगर इमेजनेशन किया जाए तो इस तरह से पानी फ्लो होता है उपर की तरफ जो हमें लिखाई देता है लेकिन अंदर की तरफ जो गहराई होती है उसमें भी पानी ही होता है कि यह सारा पानी जो है इस सारा वाटर फ्लो होकर के एक समध में जाकर मिल जा रहा है तो यह तो इसी को हम रही है इतने hyथ तक जितना भी यह water राव जाता है तो firstly हम यहां पर देखते हैं कि जो रिवर है इसकी रैन हमें नहीं बताई गई है लेकिन इसकी width बताई गई है यानि कि इसको हम ब्रथ भी पहुत सकते हैं इसकी width है 40 m and जो depth दी गई है वो है 3 m, दीप दी गई है तो इसी को हम हाइट भी कह सकते हैं इस क्योगोडल शेप की हाइट 3 मीटर है एंड नौ यह देखा जाए कि यह जो 2 किलोमीटर पर आर है इसके अपोर्डी थम लैंड फाइंड कर सकते हैं फिर दीप इस इकोल तो 40 मीटर एंड है इस इकोल तो 3 मीटर एंड शेप ओड वाटर इस इकोल तो 2 किलोमीटर पर आर है तो इहां में बता है कि यह जो इस पीड होती है इस इकोल तो दिस्टरिस अपाउट ताइम तो दिस्टरिस का मतलब क्या हुआ हमें रिवर की लैंध नहीं पता है रिवर की लैंध बहुत ज्यादा होती है लेकिन हमें यह कहा गया है कि 2 किलोमीटर का जो वाटर है वो हर एक घर्टे में समुद्र में जाकर मिल जाता है तो हम यह देख लेते हैं कि 2 किलोमीटर के अंदर का जो एरिया है रिवर का उसमें कितना वाटर है यह वोल्यूम फाइन कर सकते हैं इस क्योगोडल शेट का वोल्यूम फाइन करके हम यह फाइन कर सकते हैं कि इसमें कितना वाटर है वोल्यूम फाइन कर सकते हैं यह देख यह एक क्योगोडल शेट है और ल होगा 2 किलोमीटर इंटो दी किलोमीटर इंटो 40 मिटर इंटो 3 मिटर यहां पर यह दैमेंशन मिटर नहीं है तो किलोमीटर को भी हम मिटर में चेंज कर रहते हैं तो यहां पर यह आजाता है मिटर क्यों इस वॉल्यूम आया है यह उस पानी का वॉल्यूम है जो कि हर घंटे समुद्र में जाकर मिल रहा है तो हम यहां पर रिख सकते हैं वॉल्यूम ओफ वॉटर फॉलिंग इंटो सी इंटो सी इंटो वन आर्र इस एकुए टो 2000 इंटो 40 इंटो 3 मिटर क्यों अगर हम इस वैल्यूम को सिस्टी से डिवाइब कर देते हैं तो हमें अपना आंसर बिल जाएगा ओके So, volume of water falling into C in 1 minute, it is equal to 2000 x 40 x 3 x 60 meter cube. So, we calculate this, this is 30, 3, this is 10, 0 x 0, cancel. So, 4000 meter cube. This is the answer. The answer here is that the speed of the water, according to the distance, we find the distance. This is why the distance gives us a fixed length. So, we have seen how much volume of water is in this area, we find the speed of the water. Okay? The width and depth is fixed, but the length is fixed. So, we can find the volume of water in a fixed area according to the speed of water. Okay? So, according to this, we have seen that the speed of the water is in this area. Okay? If you have any questions or any doubts, you can post them in the comments. Thanks for watching the video and do watch our next video. Thank you. catch it! якorish Is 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 Is